आज मैं बहुत ज़ादा एक्साइटिड हूँ पता है क्यों कि आज जो प्रेशर कूकर हमारे पास है वो दिखने में इतना कूल है इतना स्टाइलिश है कि आपको लगेगा यह नहीं कि कूकर भी अभी ऐसा दिख सकता था इसमें आप प्रेशर कूकिंग कर सकते हैं डीप फ्राइंग कर सकते हैं स्टीम कर सकते हैं और सब भी कर सकते हैं चाहे आपने इनर लिट के प्रेशर कूकर यूज करे हूँ या आउटर लिट के प्रेशर कूकर यूज करे हूँ पर इस तरीके से किसी प्रेशर कूकर को खुल और बंद होते हुए नहीं देखा होगा. कोई इनसान जिनको कुकिंग बिल्कुल नहीं आती है और प्रेशर कुकर से डर लगता है, उन्हें भी इस प्रेशर कुकर में वो डर बिल्कुल फील नहीं होने वाला है. आप इसको एजी ली एक हाथ से ऑपरेट कर सकते हैं, जिसकी वज़े से इसे नेक्ट जेनरेशन प्रेशर कुकर भी कहा जा सकता है. यह 304 ग्रेट स्टेनलेस टील से बना हुआ है, यानि की नॉन फेरस है, नॉन रियाक्टिव, और आपको भी पता है, स्टेनलेस स्टेनल सबसे ज़़ादा हाईजिनिक मेटल होता है, जब कुकिंग की बात होती है, तो. उसके अलावा, फ्लैट बेस बॉटम का फाइदा ये है, कि जो खाना है, वो अच्छे से पकता है और एवन कुकिंग होती है. ये इंडक्शन और ग्यास दोनों पे ही यूज किया जा सकता है, इसके अलावा बैकलाइट के हैंडल हैं, जिससे इसको पकरना, उठाना, खाना, बनाना, सर्फ करना बहुत आसान हो जाता है. And the best part is, इसी pressure cooker के साथ ने हमें एक बहुत ही खुबसूरा toughen glass lid मिलता है, जिससे हम इसे directly dining table पर सर्फ कर सकते हैं. तो लुक्स तो आपने देख ही लिए, अब बात आती है cooking की, और फिलाल मुझे बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है, गर्मा गर्म छोलो की जो बनके तैयार है. इसमें चार सेफटी वाल्स हैं, और ये वन आप दा सेफेस प्रेशर कुकर है. अब छोलो के साथ क्या अच्छा लगता है? भटूरे? मगर प्रेशर कुकर में भटूरे? सुना है कभी? क्योंकि इसकी शेप इतनी अच्छी है, मुह इतना चौड़ा है, आप इसमें इजिली डी फ्राइंग कर सकते हैं.